भारत चीन विवाद के बाद देश ने चाइना के उनसठ ऐप को बैन कर दिया है और उसके बाद से जो युवाओं में क्रेज़ था टिकटॉक ऐप, उसको लेकर युवा काफ़ी पूरे देश के अलग अलग प्रतिक्रियाएँ दे रहे हैं। हम इस वक्त बाड़मेर ज़िले के सीमावर्ती क्षेत्र में हैं और यहाँ पर एक ऐसा युवा है जिसने टिकटॉक पर वीडियो बनाते हुए करीब 14 लाख फॉलोअर्स बना लिए और इनके ऐसे कई वीडियो वीडियो है जो 18-18 लाख लोग देख चुके हैं। हमारे साथ ऐसे ही एक युवा है, उनसे जानते हैं कि यह सफ़र कैसे शुरू हुआ और अब तक कितने फॉलोअर, क्या नाम है आपका?
सर मेरा नाम भानु प्रताप है और मेरी टिकटॉक आईडी भानु बाबा नाम से थी। मैं गांव से हूँ, सेड़वा तहसील से हूँ और वहाँ से पढ़ाई के साथ साथ यहीं बैठे बैठे टिकटॉक शुरू किया था और वीडियोस वायरल हुए और उसके बाद में लगातार कॉमेडी करता गया मैं टिकटॉक पर।
तो अब देश ने टिकटॉक ऐप के साथ साथ उनसठ ऐप ऐसे हैं जिनको बैन कर दिया है, तो कैसा फील हो रहा है आपको?
बढ़िया किया है सरकार ने, सरकार बैन किया इसका मतलब हमारे देश को कुछ नुकसान पहुंचा रहे थे तभी इनको बैन किया है और मैं सरकार के इस फैसले का बिल्कुल समर्थन करता हूं और मुझे इस फैसले से कोई शिकायत नहीं है, खुश हैं हम।
अब अब आप क्या चाहते हैं, मतलब ये टिकटॉक ऐप तो बंद हो गया है, अब इसी प्रकार सोशल मीडिया पर बने रहने के लिए किस प्रकार प्लेटफॉर्म का उपयोग करेंगे?
अब हम दूसरे प्लेटफॉर्म है जैसे कि फेसबुक हो गया, इसके ऊपर वीडियो डाल सकते हैं, बाकी यूट्यूब पर भी डाल सकते हैं। अब हम वैसे भी हमारा पहले ये था कि हम अभी वीडियो बनाएंगे दूसरे प्लेटफॉर्म पर और वैसे अब टिकटॉक बैन हो गया है तो यूट्यूब पर और फेसबुक पर ये जो अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है इसके ऊपर भी वीडियो डालने शुरू करेंगे।
तो जब ये देश में जब विवाद हुआ था, देश के अपने 20 जवान हैं वो शहीद हुए थे, तो उस टाइम कैसा लगा था, क्या फील हुआ था आपको?
उस टाइम लगा था भाई चाइना ये कर रहा है गलत है, बाकी पहले ये कोरोना की न्यूज़ भी चाइना से आया है, इस प्रकार से लगातार चाइना ये काम कर रहा था तो मतलब चाइना से ऐसे काफ़ी दिक्कत होने लगी कि ये देश बार बार ऐसा क्यों कर रहा है, ऐसा महसूस हो रहा था। और बा, बाकी जो सैनिक शहीद हुए उनके लिए तो काफ़ी दुख हुआ था और अभी भी है।
अपने फॉलोअर्स के लिए कोई संदेश?
मेरे फॉलोअर्स को यही संकेत है कि जो संदेश है, जो ये सरकार ने फैसला लिया है टिकटॉक को बैन करने के, बिल्कुल सही फैसला है। सरकार ने बताया है कि ये जो लोगों की निजी जानकारी होता है ये यहाँ से चुरा कर ये एप्लीकेशन चाइना में बेचते हैं। तो मैं युवाओं को यही संदेश देना चाहता हूँ कि इस प्रकार के ऐप अगर सरकार कह रही है तो आप बिल्कुल इस्तेमाल ना करें, और अगर सरकार बोल देती है फिर से कि नहीं अब सही हो चुका है तो आप फिर से कर सकते हैं। बाकी यही संदेश है कि सरकार के फैसले को आप मानें, कोई दुख नहीं हुआ हमको, बिल्कुल संतुष्ट हैं हम।
तो कोई दुख नहीं हुआ है? बिल्कुल, युवाओं का साफ तौर पर कहना है जो ऐप यूज़ कर रहे थे कि हमारे लिए देश से पहले कोई ऐप या कोई भी चीज़ नहीं है। ASHOK SHERA, बाड़मेर।